जैहिन दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त के भी और करेंट अफेर्स 2020 के लिए एक नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है तो आज के इस वीडियो में हम 11 अक्टूबर 2020 से जो भी महत्मोन प्रशन आपके परिच्छाओं में पूछे जा सकते हैं उन सभी प्रशनों को डिसकस करेंगे तो आएए कल के प्रशन जो थे उनके उत्तर पहले हम लोग जान लेते हैं तो पहला प्रशन था कि भारतिय तरटरच्छकबल की पहली महिला डियाईजी कौन बनी हैं तो नुपूर कुलसरेष्ट ये भारतिय तरटरच्छकबल की पहली महिला डियाईजी बन गई है भारत की पहली समुदरी एंबुलेंस किस राज में लॉंग की जाएगी तो आपको ध्याँ रखना है कि ये लॉंग की गई है कीरल राज में और इसका नाम रखा गया है प्रतिच्छा तो नाम और कहां पर लॉंग की गई है दोनों के बारे में आपको याद रखना है कोपेन हेगन किस देश की राजधानी है तो कोपेन हेगन ये इसका इन्नेवियन देश देन्मार की राजधानी है किसकी देन्मार की राजधानी आपको मिलेगी कोपेन हेगन में गल्टरम की बात करते हैं तो ये हमारे पडोसी देश भोटान की मुद्रा है ये आपको ध्यारकना है और सौरी मिसाइल की बात करते हैं तो अभी DRDO के द्वारा इसका परिछर किया गया उडिसाराज में और इसकी मारत चमता 750 किलोमेटर से अधिक है तो आपको ये ध्यारकना है कि इसकी मारत चमता 750 किलोमेटर से अधिक है और आज साम की जो वीडियो हो बदले गए हैं उनके बारे में हम जानेंगे और साम की जो वीडियो होगी वह आपके लिए सबसे ज़्यादा महत्पूर्ण होगी उसमें हम लोग 2020 में जो भी मिसाइलें आपकी चर्चा में रही है उन सभी मिसाइलों के बारे में discuss करेंगे लेकिन उससे महत्मूर्चीज उस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि मिसाइल क्या होती है मिसाइल की कितनी केटगरी होती है सुपरसोनिक, सबसोनिक या क्रूज मिसाइल, बैलेस्टिक मिसाइल, स्टेल्थ बॉम्बर यह सारे क्या होते हैं इन सभी के बारे में हम लोग जानेंगे तो सामवाली वीडियो आप लोग जरूर देखिएगा इस वीडियो की जो पीडियो है वह आपको टेलीग्राम पर मिलेगी, तेलीग्राम पर आपको सर्च करना है केवी गुरू जी और अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करने के साथ साथ अपने सभी दोस्तों के साथ में सेयर जरूर किया करें तो चलिए अब हम लोग आज के पहले प्रशन के साथ में शुरुआत करते हैं तो ये दिवस होता है प्रतेक वर्श दस अक्टूबर को यानि कि इस प्रशन का आपसं सी करेक्ट होगा तो मेंटल हेल्थ से सम्मंधित जो भी आपके मुद्दे हैं उन सभी के प्रती लोगों को जागरूख करने के लिए या फिर आप कह सकते हैं मानसिक स्वास्त के प्रती लोगों को जागरूख करने के लिए यह दिवस प्रतेक वर्श दस अक्टूबर को मनाया जाता है और इसे घोषना किसने की थी तो वर्ल्ड फेडेशन फॉर मेंटल हेल्थ के द्वारा इसे मनाया जाने की घोषना की गई थी और आपको सिर्फ थीम यादकनी है तो मेंटल हेल्थ फॉर आल इस वर्स के बिश्यो मानसिक स्वास्त दिवस की थीम है तो अभी हम लोगों ने कल डिसकस किया था मानसिक स्वास्त के बारे में कि मानसिक स्वास्त पर एक अंतर राष्टे सम्मेलन का आयोजन किया गया जिसका उधगाटन किया केंद्रिय वंतरी थावर चंद्र गहलोत ने मानसिक स्वास्त पुनरवास केंद्र की अस्थापना क की गई है मद्ध प्रदेश के सिहोर में और एक पोर्टल भी लॉंग किया गया है मानसिक स्वास्त पुनर्वास के लिए जिसका नाम है किरण तो ये सारी चीजें आपको ध्यान रखनी है अगला प्रशन है अक्टूबर माह में प्रतेक वर्स बिश्चो प्रवासी पच्छी दिवस कब मनाया जाता है तो ये दिवस अक्टूबर माह में होता है दस अक्टूबर को यानिक इस प्रशन का आप्शन भी करेक्ट होगा तो जो हमारे प्रवासी पच्छी है और उनकी समच्छन के प्रती जो भी अंतरराश्टिय अस्तर पर सहयोग है उसके महत्व के बार 10 अक्टूबर को ये मनाया जा रहा है और इस बार की थीम है बर्ट्स कनेक्ट आवर वर्ड यानिकि जो हमारी इस प्रकार की प्रवासी पच्छी होते हैं वे दुनिया को जोड़ने का काम करते हैं अगला प्रशन है किस राज की सरकार ने राज आप्दा प्रत्किरिया बल की नविंतम Quick Deployment Antena Technology का उधगातन किया तो इसका उधगातन किया है उत्तरा खंड राज की सरकार ने यानिकि इस प्रशन का Option A करेक्ट होगा अब ये है क्या यानिकि Quick Deployment Antena Technology है क्या तो देखेंगे अगर आप उत्तरा खंड राज को तो यह राज परवतिये सिखरूं पर इस्थित है यानि कि जो हमारे पहाणिया है उनके उपर यह राज इस्थित है तो कई बार क्या होता है कि जब भी किसी प्रकार के आपातकाल की इस्थिती होती है मालने ये कहीं पर आग लग गई या कहीं पर बार की इस्थिती आ गई तो उस इस्थिती में जब हमारी सेटेलाइट का यूज किया जाएगा और ऐसे जो भी हमारे no signal area होंगे वहाँ पर सेटेलाइट के माध्यम से संचार को अस्थापित किया जाएगा जैसे आपने सेटेलाइट phone के बारे में सुना होगा तो यहाँ पर सेटेलाइट का यूज कम्यूनुकेशन के लिए किया जाएगा अगर कोई आपात के स्थिती उत्पन होती है उत्तराखंड की बात करते हैं तो राजधानी देहरादुन में है बिंटर में गैरसेण समर की राजधानी है राजपाल है बेबी रानी मौरे और मुख्य मंत्री है त्रवेंदर सिंग रावत उच्चे नियाले आपको मिलेगा नैनी ताल में और रभी माली मत यहां के मुख्य नया देश है अस्थापना इसकी हुई थी नव नॉवंबर वर्स 2000 में राष्टिय पार्क गोविंद पसु बिहार है फूलो की घाटी राष्टिय पार्क है नंदा देवी राष्टिय पार्क है जिम कारबेट है गंगोत्री है और आपका है राजा जी टाइगर रजर्ब आपको दो मिलेंगे जिम कारबेट और राजा जी बायोस पर रजर्ब यहां पर एक है नंदा देवी मंदिर कई सारे हैं दो आपको यादकने केदारनात और बद्रिनात का एलिफांट रजर्ब एक है जिसका नाम है सिवालि और यहाँ पर हम लोग उत्तराखंड से जुड़ेवे आईए 10 पॉइंट भी चान लेते हैं अभी कल मैंने आपको बताया था कि उत्तराखंड राज की सरकार के द्वारा मुख्य मंतरी, साउर, स्वारोजगार योजना की सुर्वात की गए भारत का जो पहला ग्लास फ्लोर ब्रिज है उसका भी निर्मार किया जा रहा है उत्तराखंड में इसके अलावा चमबा सुरंग का भी यहां पर उध्गाटन किया गया है एक भारत स्रेष्ट भारत के अंतरगत करनाटक के साथ जोड़ा गया साच्छता रिपोर्ट में ये रहा तीसरे अस्थान पे संस्कृत पांडूलिपियों के लिए दिजिटल पुस्तकाले के निर्मार की गोशना की गई है एग्री कल्चरल लैंड लीजिंग पॉलिसी को लागू करने वाला ये पहला राज़ बना है एडवेंचर परेटन को बढ़ावा देने के लिए उत्तराखंड सरकार के साथ में इसने समझोता किया है प्रवासियों के लिए मुख्य मंत्री स्वारोजगार योजना की सुरुवात की गई हिम्ते दूओ के लिए स्तरक्षट किंद्र बनाने वाला देश का पहला राज़ बना है भारत का पहला कवक पार्क जो है उसका भी विकास उत्तराखंड में किया गया हल दौनी में सबसे बड़े जयव विवित्तापार का निर्मार किया गया है प्रसिचित इवाओं के उरोजगार के लिए हो पोर्टल भी लॉंच किया गया है उत्तरा खड़ में और जो हमारे राज्यों की स्रीज होगी उसमें हम इसी प्रकार से जो भी हमारे राज्य हैं उनसे सम्मंधित करेंट अफेर्स को डिसकस करेंगे यानि कि one liner के फार्म में होगा पहले हम लोग उस राजी के बारे में basic जानेंगे और उसके बाद में उस राजी से सम्मंधित current affairs को discuss करेंगे तो मेरी कोशिस रहेगी कि दो-दो महिने के जो आपके current affairs हैं उनको हम लोग discuss करें तो कुल मिला करके लगभग 4-5 पार्ट होंगे और उसमें हम लोग इसी प्रकार से वन liner के फार्म में सारे current affairs को discuss कर लेंगे क्योंकि राज्यों से सम्मंधित अगर हम लोग current affairs को discuss करने जाएंगे तो वीडियो की length भी काफी जादा हो जाएगी और काफी सारे आपको ऐसे fact भी पढ़ने को मिल जाएंगे जो आपकी परिच्छा के द्रिश्ट कोंड से महत्पून नहीं है तो इसलिए कोसिस ये रहेगी मेरी कि यहाँ पर राज्यों से सम्मंधित जो current affairs हो उसको हम लोग 4-5 वीडियो में one liner के form में discuss कर लें अगला प्रेश्ट है Forbes India Rich List 2020 के नुसार भारत के दूसरे सबसे धनी व्यक्ति कौन है तो आपको ध्यान रखना है कि दूसरे सबसे धनी व्यक्ति हैं गौतम अदानी कौन है गौतम अदानी तो इस प्रेश्ट का option D correct होगा तो Forbes जो की अमेरिका की एक business magazine है उसके दुआरा दुनिया भर के जो अमीर लोग है उनकी सूची जारी की जाती है तो दुनिया के अगर अमीर लोगों की बात करें तो सबसे अमीर कौन है जेप बिजोज अमीजन कंपनी वाले उसके बाद में है बर्नौल अर्नौल्ट फिर ह हमारे आते हैं Bill Gates जो की Microsoft Company के हैं और Baswick अस्तर पर सबसे धनी व्यक्तियों के सूची में मुके संबानी वर्तमान में छठे अस्थान पर हैं ये भी आपको ध्यारखना है और इंडिया के सबसे अमीर व्यक्ति तो हैं ही मुके संबानी और ये लगातार 13 वर्ष भारत के सबसे अमीर व्यक्ति चुने गए हैं तो ये आप पूरी लिष्ट देख सकते हैं मुके संबानी Reliance Industry वाले ये हैं पहले अस्थान पर गौतम अडानी ये रहे दूसरे अस्थान पर सिव नदार जो की SCL Technology वाले हैं ये हैं आपके तीसरे अस्थान पर राधा कृष्ण दमानी Avenue सु इस पर रोक लगा दिया तो ये रोक लगाई गई है मौरिसस से प्राप्त होने वाले FDI के उपर यानि कि इस प्रेशन का Option D करेक्ट होगा मैंने आपको अंकटाड की रिपोर्ट के बारे में बताया था ध्यान रखिएगा बैस्विक अस्तर पर अगर हम लोग FDI प्राप्त करने वाले देशों की सूची की बात करती है तो उसमें सबसे ज़्यादा FDI मिलता है USA को और बैस्विक अस्तर पर हमारे देश का अस्थान है नववा यानि कि दुनिया में हमारे देश को नववे नमबर पर सबसे ज़्यादा FDI प्राप्त होती है FDI क्या होता है यानि कि Foreign Direct Investment जिसे हम लोग प्रतेश बिदेशी निवेश के नाम से भी जानते हैं और इसके अंतरगत किसी देश का व्यक्ति किसी अन्य देश के कमपनी में निवेश करता है और इस निवेश के अंतरगत उसको वहाँ पर हिस्सेदारी भी मिलती है तो मैं आपको कई बार इसके बारे म मिलता है फिर मिलता है निदल लेंड से उसके बाद में अमेरिका फिर आता है जापबान का नंबर तो सुरुवात के तीन आपको ध्यान रखने हैं सिंगापूर से सबसे ज़्यादा मौरिसेस को दूसरे नंबर पर और निदल लेंड से तीसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा FDI हमारे देश को मिलती है तो हाला कि यहाँ पर रिजर बैंक आफ इंडिया के द्वारा ये कहा गया है कि मौरिसस से जो हमारे देश में NBFC को FDI मिलता है वह Financial Action Task Force के द्वारा जो निर्धारित किया गया Benchmark है उसको पूरा नहीं करता है तो इसी लिए हम प्रदबंद लगा रहे हैं लेकिन मामला यहाँ पर यह हुआ है कि चीन से जो FDI भारत को आता था भारत सरकार के द्वारा उसके उपर प्रदबंद लगा दिया गया है तो अब क्या हुआ चीन के जो ब्यापारी है या चीन के जो कमपनिया है उन्होंने सेल कमपनी अस्थापित की मौरिसस में और फिर मौरिसस के माध्यम से हमारे देश भारत में इनके द्वारा पैसा इंवेस्ट किया जा रहा है और नन बैंकिंग फाइनल सिल कमपनी ऐसी होती है जहां पर काफी जादा इस प्रकार से पैसे को इन्वेस्ट किया जाता है तो इसलिए RBI ने ततकाल प्रभाव से मौरिसस से जो हमारे NBFC में फॉरें डिरेक्ट इन्वेस्टमेंट आ रहा था उसके उपर यहां पर रोप लगा दी है तो सौट में मैंने आपको समझा दिया फिर भी अगर आपको कहीं पर इसमें डाउट होता है तो वह आप नीचे कमेंट में पोस्ट सकते हैं मौरिसस की बात करते हैं तो पोर्ट लुइस यहां की राजधानी है प्रवेंट जुगन नौत यहां के PM है और यहां की मुद्रा आपको मिलेगी रुपिया तो जो आठ देश मैंने बताये थे उनमें मौरिसस भी एक देश है जहां की मुद्रा है रुपिया अगला प्रशन है अक्टूबर 2020 में प्रते ग्रामेड घर में पेजल कनेक्शन देनी वाला देश का पहला हर घर जल राज कौन बना तो यह राज बन गया है गोवा यानि कि इस प्रशन का आपसन ए करक्ट होगा तो हम लोगों ने कई बार डिसकस किया है कि पिछले वर्ष जब जल सक्ती मंत्राले का गठन किया गया था उसी के बाद में भारसरकार के दोआरा जल जीवन मिशन की घोशना की गए थी और इस मिशन का लच्छ है कि 2024 तक हमारे देश में जो भी ग्रामेड इलाकी है वहाँ पर हम लोग पाइप कनेक्शन के माध्यम से स्वच्छ जल मोहिया करवा सके तो इसी क्रम में गोवा हमारे देश का पहला राजी बन गया है जिसने अपने यहां के 2,30,000 ग्रामेड परिवारों को पेई जल कनेक्शन की सुबिधा की सुरुवार कर दी है तो ये आपको यहां पर ध्यान रखना है गोवा की बात करते हैं तो राजधनी यहां की परजी है राजपाल है भगास सिंग कोसियारी मुख्य मंत्री है प्रमोस सावंत लोग सभा में एक सीट है राज सभा में भी यहां की एक सीट है और विधान सभा में यहां की 40 सीट है गोवा का जो उच्चे नियाले है आपको ध्यां रखना है वह मुंबई में मिलेगा हाला कि इसकी एक खंड पीता आपको गोवा की राधानी परजी में मिल जाएगी और इसके मुख्यन अधिस्त कोन है दिपांकर दत्ता गोवा के बारे में ये दो important चीज़ें आपको ध्यां रखनी है गोवा जो की पुर्तगाल देश्त का एक कालूनी था तो आपरेशन विजे के अंतरगत 19 दिसंबर 1961 को पुर्तगाल से गोवा को आजात कराया गया था और उसके बाद में 30 मई 1987 को हमारे भारतिय संग में 25 राजी के रूप में गोवा को सामिल किया गया था राष्टिय पार्क आपको मिल जाएगा एक जिसका नाम है भगवान महामीर अभ्यारन्य वा मोलम राष्टिय पार्क वन्यजी अभ्यारन्य की बात करते हैं तो बोंदला, निद्रावली, कौतियागो, मयादेई और सलीम अली पच्छी ब्यार यहां के कुछ प्रमुक उन्यजी अभ्यारन्य है अगला प्रशन है, किस राज की सरकार ने PM किसान योजना के लिए इंडिया पोष्ट के साथ में एक समझोता किया तो यह समझोता किया है, गोवा राज की सरकार ने तो इस प्रशन का option भी correct होगा अब इस समझोते के अंतरगत होगा क्या तो पहले आप जानिए PM किसान योजना के बारे में जिसकी सुरुवात पिछले वर्स की थी PM ने कहां पर? उत्तर प्रदेश के गूरख पुरजिले से और इस योजना के अंतरगत, जो हमारे देश के किसान है उनको एक साल में 6,000 रुपए की वित्तिय साहता दी जाती है कितने की? 6,000 रुपए की वित्तिय साहता मिलती है लेकिन यहां एक बार में नहीं मिलता है दो-दो हजार रुपए प्रतेग चार महिने के अंतराल पर उनको दिये जाते है अब यहाँ पर गोवा में क्या मामला हुआ तो गोवा में अभी भी बहुत सारे ऐसे किसान हैं जिनका रजिस्टेशन P.E.M. किसान योजना के अंतरगत नहीं हुआ है तो यहाँ पर गोवा की सरकार ने इंडिया पोश्ट के साथ में समझोता किया है और इस समझोते के अंतरगत जो भी इंडिया पोश्ट के आपके पोश्ट मैन है वो एक किसानों के घर पर जाएंगे और जो भी आपके eligible farmers हैं उन सभी का यहाँ पर नामांकन किया जाएगा या जानिक artificial virtual summit जिसका नाम है RES 2020 इसका आयोजन किया गया तो आपको ध्यान रखना है कि electronics और IT मंत्राले के द्वारा नीती आयोग के साथ में मिल करके भारत के पहले AI virtual summit जिसका नाम है RES 2020 इसका आयोजन किया गया है तो इस प्रेशन का option C correct होगा अब इस summit के बारे में आपको यह intelligence पर आधारित सम्मेलन था और पांच दियूसिये इसका आयोजन किया गया यानि कि पांच गिनों तक इसका आयोजन हुआ और रैच का पूरा नाम है Responsible Artificial Intelligence for Social Empowerment 2020 तो इसमें बहुत सारे देशों के जो प्रतनिदी हैं नोंने भाग लिया और इसमें इस बात के चर्चा की गई कि किस प्रकार से कृतिम बुद्धिमत्ता का जो यूज है वह अलग-अलग फिल्ड जैसे कि हमारा मेडिकल हो गया स्वास सीवा हो गया या जो भी हमारे अन्य फिल्ड हैं वहां पर कैसे की जा सकती है तो ये आपको ध्यार रखना है इसी दोरान International Business Machine जो कि अमेरिका की एक कमपनी है इसने Government e-marketplace के साथ में समझोता किया और इस समझोते की अंतरगत Artificial Center of Excellence यानि की कृतिम बुद्धिमत्ता उत्कृष्टिता केंद्र की अस्थापना हमारे देश भारत में की जाएगी IBM कमपनी के द्वारा और Electronics और IT मंत्राले की बात करते हैं तो रवी संकर प प्रसारण मंत्राले इसके मंत्री कौन है तो प्रकास जावडिकर जी जो कि हमारे पर्यावरण मंत्री भी है वे आपके सूचना और प्रसारण मंत्राले के मंत्री है और आपको बताना है कि प्रत्वी विग्यान मंत्राले के मंत्री कौन है किस राज की सरकार ने अपनी तर प्रिवाल जी यहां के CM है तो इनी की अधिशता में दिल्ली कैबिनेट के बैठक हुई जब हम लोग कैबिनेट की बात करते हैं तो जो हमारे कैबिनेट मंतरी होते हैं इसके अलावा CM होते हैं उनके बीच में एक बैठक का आयोजन किया जाता है और उसी दोरान यहां पर टी Plantation Policy को मंजूरी दी गई है अब यह Policy है क्या तो इस Policy में कहा गया है कि अगर आप किसी भी प्रकार के निर्मार कारे के लिए या किसी भी प्रकार के Development Project के लिए अगर आप वहां पर लगाए गए पेड़ों की कटाई करते हैं तो उसके एवज में आपको 80% पौधे लगाने ह 80% पौधों को लगाएंगे तो उन 80% पौधों में से आपको 80% पौधों की निगरानी भी करनी है यानि कि वह सूपने ना पाएं आपको इस प्रकार से प्रबंद करना है कि वह पौधे ग्रो हो करके एक ब्रिच का रूप ले सकें तो कुछ समय पहले यूद अब्रुत अभियान के मंजूरी दी थी दिल्ली की सरकार ने और उसी के अंतरगत यहाँ पर पौधार ओपन नीती को भी मंजूरी दी गई है इसके अलामा आपको ये ध्यान रखना है कि दिल्ली की सरकार ने ये कहा है कि जो हमारे यहाँ पर कनाट प्लेस है वहाँ पर हम लोग 20 करोड की लागत से दुनिया के दूसरे स्मॉक टावर के स्थापना करेंगे पहला स्मॉक टावर कहां पर है तो ये आपका है चीन में और दूसरे स्मॉक टावर के स्थापना की जाएगी दिल्ली में तो ये भी आपको ध्यारतना है अगला प्रेशन है अक्टूबर 2020 म किस कभी को सरला पुरसकार से सम्मानित किया गया तो ये पुरसकार मिल गया है नित्यानंद नायक जी को तो इस प्रेशन का option C correct होगा और आपको ये ध्यारतना है कि उडिसा राज की सरकार के द्वारा ये पुरसकार दिया जाता है तो नित्यानंद नायक जी जो कि उडिसा र ला कृपए दिये गए और एक प्रसस्ति पत्र भी दिया गया है इसकी अलावा ये भी आप देख सकते हैं कि रंजीत कुमारनाख को संगीत में योगदान के लिए इला पंडा संगीत संबान दिया गया अगला प्रशन औक्टूबर 2020 में किस राज़ की सरकार ने सबसे बड़े oxygen उत्पादन संयतर को अस्थापित किया तो ये अस्थापित किया है उत्तर प्रदेश की सरकार ने यानिक इस प्रशन का option भी correct होगा तो उत्तर प्रदेश में आपको एक जिला मिलेगा जिसका नाम है जिला गाजियाबाद तो मूवी आपने देखे होगी जिला गाजियाबाद कि यह एक हजार मेट्रिक टन आक्सीजन को इस्टोर भी कर सकता है तो उसके बार में राज के जो भी प्राइबेट या सरकारी होस्पिटल है वहाँ पर इन आक्सीजन की सप्लाई की जाएगे तो यह आपको ध्यारकना है उत्तर प्रदेश की बात करते हैं तो राजधानी लखनों में है आनंदी बेन पटेल राजिपाल है मुक्यमंत्री यहां के है योगी आदित्तिनाथ और मुक्यने अधिस कौन है गोविन माथूर है उच्चे नियाले आपको मिल जाएगा प्रियाग राज में राश्टिय पार्क एक ही है जो इसका नाम है दुद्वा टागर रजर्व, अमानगट, पीली भित और दुद्वा में है रामसर अस्थल आपको ध्यारकने है क्योंकि सबसे ज़्यादा है उत्तर प्रदेश में तो पड़ सकते हैं केके उसा जिनका हाली में निधन हुआ किस राज की प्रथम महिला मुख्य नयाधिस थी तो आपको ध्यारकना है कि ये प्रथम महिला मुख्य नयाधिस थी केरल राज की और अभी हाली में इनका निधन हुआ है तो इस प्रश्ण का option A correct होगा तो 1991 से 2000 तक ये केरल उच्य नयाधिस रहे थी और उसके बाद में 2000 से 2001 तक केरल उच्य नयाधिस के पहली महिला मुख्य नयाधिस के रूप में इनका निधन हो गया है तो ये रहा आज का current affair चलते चलते कुछ अन्य चीज़ें भी जान लेते हैं लिंग भेद मिटाने के लिए एक अभियान चलाया था फिंलेंड के एवा मोर्तो ने जोकी 16 वर्श के थे और इसी अभियान के लिए इनको सम्मानित करने के लिए फिंलेंड ने एक दिन के लिए इनको पृधान मंतरी बनाया था तो important pressure आपको ध्यान रखना है वैसे अगर हम लोग Finland days की बात करते हैं तो ये भी हमारा एक Scandinavian country है जिसकी राधनी आपको मिलेगी हेलन स्की में और यहां के PM वैसे है कौन तो सना मारिन जो की दुनिया की सबसे कम उम्र की PM है ये वर्तमान में यहां की PM है तो ध्यान रखिये का नाम इवा मूर्तो इनका नाम है और लिंग भेद को मिटाने के लिए जाने के gender balance को अस्थापित करने के लिए इनके द्वारा ये अभिहान चलाया गया था DRDO के द्वारा रुस्तम टू अनमेन वैकल का अभी करनाटा के चित्रदुर्ग में परिछण किया गया तो इस प्रेशन को कल हम लोग थोड़ा सा डीटेल में देखेंगे Artificial Intelligence और 5G तक्नीक में सहयोग के लिए भारत और जापान ने समझोता किया है चुनाओ आयोग ने अब ये कहा है कि अगर कोई भी राजमीतिक दल के लिए पंजीकरण करवाना चाहता है तो उसको अभी तक जो नोटिस की अवद थी वह 30 दिन से घटा करके 7 दिन किया गया है यानि कि पंजीकरण के लिए नोटिस देने की जो अवद पहले 30 दिन थी अब उसको घटा करके साथ दिन कर दिया गया है और केंद्रिय स्वास्त मंत्री, डाक्टर हर्सवर्धन के द्वारा नई दिल्ली में, डी बी टी, बिराग प्लीन, टेक डेमो पार्क और घाटन किया गया तो इस प्रेशन को भी हम लोग कल डीटेल में देखेंगे आज के वीडियो से आपके लिए प्रेशन है किस प्रकार के मिसाइल का जो पत है, वह आपका नियत रहता है यानि कि वह जो मिसाइल होती है, वह एक नियत पत पर चलती है नोबल पुरसकारों का जो बितरण है, वह किस दिन किया जाता है गणित के चेतरकार नोबल पुरसकार किस पुरसकार को हम लोग कहते हैं बाला देवी किस खेल से सम्मंधित खिलाडी है आश्टेलियन ओपन 2020 के बिजीता कौन रहे थे महिला और पुरस कर्टेगरी दोनों के बारे में आपको बताना है इस वीडियो को आपने समय दिया उसके लिए आप सुभी को बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो आपको कैसा लगता है इसके बारे में अपना फिटबेक जरूर दिया करें और अगर आपको लगता है कि यह वीडियो helpful है तो फिर आप इसको अपने दोस्तों के साथ में सेयर जरूर किया करें क्योंकि अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं वीडियो को continue रख सकूँ तो वीडियो को आपको जादा से जादा लोगों के पास में सेयर जरूर करना है थांक्स पर वाचिंग जै हिंद जै भारत और सबसे जरूरी पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत